T20 World Cup 2024 में आज के दिन कई सारे सुपरहिट मैच खेले गए थे, जहां पे भारत कनाडा का मैच रद्द हो गया था। इसके बाद इंग्लैंड की टीम ने नामीबिया को हरा दिया और अब ऑस्ट्रेलिया स्कॉटलैंड का मैच खत्म हो चुका है। और इन सभी मैचों के खत्म होने के बाद T20 World Cup 2024 के Points Table में काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो इस वीडियो में हम आपको T20 World Cup 2024 का नया Points Table बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि अब कौन-कौन सी आठ टीमें ऑफिशियली Super 8 में चली गई और टीम इंडिया का अगला मैच कब होगा। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक पूरा बने रहें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो आइए बात करते हैं T20 World Cup के नए Points Table के बारे में। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि यदि आप लोग T20 World Cup 2024 में Super 8 के मैचों का शेड्यूल डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां पे टीम इंडिया के सभी Super 8 मैचों का शेड्यूल डाल चुके हैं हम। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक को ओपन करके हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन सभी ग्रुप्स का नया Points Table बता देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे ग्रुप ए के Points Table के साथ। तो ग्रुप ए के Points Table में सबसे टॉप पे भारत की टीम है और भारत के अभी चार मैच में तीन जीत और एक मैच रद्द होने के चलते सात पॉइंट कंप्लीट हो चुके हैं और टीम इंडिया सात अंकों के साथ T20 World Cup 2024 के Super 8 में जा चुकी है और भारत का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव एक तीन सात है और Super 8 में टीम इंडिया का पहला मैच अफगानिस्तान से बीस जून को होगा। इसके साथ ही भारत की टीम बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया से Super 8 के अपने मैचों को खेलेगी। तो ग्रुप ए में Bharat as a point table topper finish कर चुकी है। वहीं ग्रुप ए में सेकेंड रैंक पे यूएसए है, जिसके चार मैच में दो जीत, एक हार और एक मैच रद्द होने के चलते पांच अंक है और यूएसए की टीम भी Super 8 में जा चुकी है। इसके बाद तीसरे पायदान पे कनाडा की टीम है, जिसके चार मैच में एक जीत और दो हार के चलते और एक मैच रद्द होने के चलते तीन अंक है। हालांकि कनाडा Super 8 के रेस से बाहर हो गई। इसके बाद चौथे पायदान पे पाकिस्तान की टीम है, जिसके तीन मैच में एक जीत और दो हार के चलते दो अंक है और पाकिस्तान की टीम ऑलरेडी Super 8 से बाहर है और पाकिस्तान लीग स्टेज में अपना अंतिम मैच आज आयरलैंड से खेलेगी। वहीं ग्रुप ए के Points Table में पांचवें पोजीशन यानी कि सबसे नीचे आयरलैंड की टीम है, जिसके तीन मैच में ए, दो मैच हारने और एक मैच रद्द होने के चलते एक अंक है और आयरलैंड की टीम Super 8 के रेस से बाहर है। तो यह था ग्रुप ए का Points Table. अब बात करेंगे ग्रुप बी के Points Table के बारे में।
तो ग्रुप बी के Points Table में सबसे टॉप पे ऑस्ट्रेलिया की टीम है, जो कि चार में से चारों मैच जीतने के चलते आठ अंक बना चुकी है और आज स्कॉटलैंड को हराने से पहले ही ऑस्ट्रेलिया की टीम ऑलरेडी Super 8 में जा चुकी थी। वहीं सेकेंड रैंक पे स्कॉटलैंड है, इंग्लैंड है, जिसके चार मैच में दो जीत और एक हार के चलते पांच अंक है और आज ऑस्ट्रेलिया के जीतते ही यहाँ पर से इंग्लैंड की टीम Super 8 में चली गई। वहीं ग्रुप बी के Points Table में थर्ड पे स्कॉटलैंड है, जिसके चार मैच में दो जीत और एक मैच रद्द होने के चलते पांच अंक है और स्कॉटलैंड की टीम आज मैच हारते ही Super 8 से बाहर हो गई।
इसके बाद चौथे पायदान पे नमीबिया की टीम है, जिसके चार मैच में एक जीत और तीन हार के चलते दो अंक है और नमीबिया की टीम Super 8 के रेस से बाहर है। इसके बाद पांचवें पायदान पे ओमान की टीम है, जो कि चार मैच में चार मैच हारने के चलते जीरो अंकों के साथ सबसे नीचे है और ओमान की टीम भी Super 8 के रेस से बाहर हो चुकी है। तो अब बात करेंगे ग्रुप सी के Points Table के बारे में। तो ग्रुप सी के Points Table में सबसे टॉप पे अफगानिस्तान है, जिसके तीन मैच में तीन जीत के चलते छह अंक है और अफगानिस्तान का नेट रन रेट प्लस चार दशमलव दो तीन जीरो है और अफगानिस्तान की टीम Super 8 में जा चुकी है। इसके बाद ग्रुप सी में सेकेंड रैंक पे वेस्ट इंडीज है, जिसके तीन मैच में तीन जीत के चलते छह अंक कंप्लीट हो गए और वेस्ट इंडीज की टीम का नेट रन रेट प्लस दो दशमलव पाँच नौ छः है और वेस्ट इंडीज की टीम Super 8 में ऑफिशियली जा चुकी है। इसके बाद ग्रुप सी में तीसरे पायदान पे न्यूजीलैंड है, जिसके तीन मैच में एक जीत और दो हार के चलते दो अंक है और न्यूजीलैंड की टीम Super 8 के रेस से ऑफिशियली बाहर है। इसके बाद चौथे पायदान पे युगांडा है, जिसके चार मैच में एक जीत और तीन हार के चलते दो अंक है और युगांडा की टीम Super 8 के रेस से बाहर है। वहीं ग्रुप सी में पांचवें पायदान यानी कि सबसे नीचे पापुआ न्यू गिनिया है, जिसके तीन मैच में तीन हार के चलते जीरो अंक और पापुआ न्यू गिनिया Super 8 के रेस से बाहर है। तो यह था ग्रुप सी का Points Table. अब बात करेंगे हम लोग सबसे अंत में ग्रुप डी के Points Table के बारे में। तो ग्रुप डी में सबसे टॉप पे दक्षिण अफ्रीका है, जिसके चार मैच में चार जीत के चलते आठ अंक है और अफ्रीका की टीम ऑलरेडी Super 8 में जा चुकी है। इसके बाद ग्रुप डी में दूसरे पायदान पे बांग्लादेश है, जिसके तीन मैच में दो जीत और एक हार के चलते चार अंक है और बांग्लादेश की टीम भी लगभग लगभग Super 8 में जा चुकी है। इसके साथ ही तीसरे पोजीशन पे अभी जो टीम है उस टीम का नाम है नीदरलैंड, जिसके तीन मैच में एक जीत दो हार के चलते दो अंक है और नीदरलैंड Super 8 से बाहर है। इसके बाद चौथे पायदान पे नेपाल है, जिसके तीन मैच में एक मैच रद्द होने और दो मैच हारने के चलते एक अंक और नेपाल Super 8 से बाहर है। वही ग्रुप डी में सबसे नीचे श्रीलंका है, जिसके तीन मैच में एक मैच रद्द होने और दो मैच हारने के चलते एक अंक है और श्रीलंका की टीम Super 8 के रेस से बाहर है। तो यह था T20 World Cup 2024 का नया Points Table.
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।